उजास, प्रवेशिका, भाग एक, पाठ दो, बातचीत, भाग पाँच, अंधेर नगरी चौपट राजा, टके सेर भाजी, टके सेर खाजा। पृष्ठ इक्यावन, मिलकर पढ़िए। ये अंधेर नगरी नाटक का एक अंश है। ये नाटक भारतेंदु हरिश्चंद्र ने बहुत समय पहले लिखा था। उस समय चीजों का वजन किलोग्राम या ग्राम में तोलने की बजाय सेर, पाव और छटांक में तोला जाता था। उसी तरह खरीदने बेचने के लिए भी पैसे की जगह टके का इस्तेमाल होता था। अंधेर नगरी चौपट राजा, टके सेर भाजी, टके सेर खाजा। इस पृष्ठ पर एक चित्र दिया गया है। चित्र में एक दुकान पर एक व्यक्ति सामान खरीदता दिखाया गया है। दुकानदार उसे सामान दे रहा है। इसके अलावा दो अन्य व्यक्ति कुछ काम करते दिखाई दे रहे हैं। दुकानदार, आटा, दाल, नमक, घी, चीनी, मसाला और चावल ले टके सेर। गोवर्धन दास बाजार में है, परचून की दुकान पर जाकर चीजों के दाम पूछता है। गोवर्धन दास, क्यों भाई, आटा कितने सेर? दुकानदार, टके सेर। गोवर्धन दास, और चावल? दुकानदार, टके सेर। पृष्ठ बावन। इस पृष्ठ पर एक चित्र है। चित्र में दो दुकानें हैं। पहली दुकान में एक व्यक्ति दुकानदार से सामान लेता दिखाई दे रहा है और दूसरी दुकान सब्जियों की है। यहाँ पर एक महिला ग्राहक को सब्जियाँ दे रही है। गोवर्धन दास, और चीनी? दुकानदार, टके सेर। गोवर्धन दास, और घी? दुकानदार, टके सेर। गोवर्धन दास, सब टके सेर? सचमुच? दुकानदार, हाँ महाराज, क्या झूठ बोलूँगा। गोवर्धन दास सब्जी वाली के पास जाकर। गोवर्धन दास, क्यों माई, भाजी क्या भाव? सब्जी वाली, बाबा जी टके सेर, निनुआ, मुरई, धनिया, मिर्चा, साग सब टके सेर। गोवर्धन दास, सब भाजी टके सेर? वाह वाह, बड़ा आनंद है, यहाँ सभी चीजें टके सेर। हलवाई के पास जाकर, क्यों भाई हलवाई, मिठाई कितने सेर? पृष्ठ तिरपन।
हलवाई, बाबा जी लडुआ, जलेबी, गुलाब जामुन, खाजा, सब टके सेर। गोवर्धन दास, वाह वाह, बड़ा आनंद है। क्यों बच्चा, मुझसे मसखरी तो नहीं करता? सचमुच सब टके सेर? हलवाई, हाँ बाबा जी, सचमुच सब टके सेर। इस नगरी की चाल ही यही है, यहाँ सब चीज़ें टके सेर बिकती हैं। गोवर्धन दास, क्यों बच्चा, इस नगरी का नाम क्या है? हलवाई, अंधेर नगरी। गोवर्धन दास, और राजा का क्या नाम है? हलवाई, चौपट राजा। गोवर्धन दास, वाह वाह, अंधेर नगरी चौपट राजा, टके सेर भाजी टके सेर खाजा। भारतेंदु हरिश्चंद्र। इस पृष्ठ पर सबसे नीचे एक चित्र है। इस चित्र में दो व्यक्ति दर्शाए गए हैं। एक व्यक्ति के हाथ में झाड़ू है जो एक दुकान के सामने खड़ा है और दूसरे व्यक्ति के हाथ में थैला है और उसने एक दूसरा थैला भी अपने कंधे पर लटका रखा है। दो पक्षी बैठे दिखाई दे रहे हैं और एक पक्षी वृक्ष की पत्ते पर बैठा है। शिक्षक निर्देश, इस संवाद को पढ़कर सुनाएँ। शिक्षक और सहभागी मिलकर रोल प्ले करें या बारी-बारी से अपना संवाद पढ़ें।